Hello friends, welcome to the official YouTube channel of the Home Academy. JKSSB female supervisor examination के लिए क्रैश कोर्स स्टार्ट किया हुआ था। आज जो है हम पढ़ने वाले हैं क्वेश्चन, जो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन करेंगे वो political division of India पे करेंगे। इससे पहले हमने फिजिकल डिवीजन ऑफ इंडिया पे क्वेश्चन किए हैं, होपफुली आप सभी ने उसे देखा होगा। चलिए स्टार्ट करेंगे। मैं आपको बता दूं इसमें किस टाइप के क्वेश्चन आते हैं। स्क्रीन पे आपके पास क्वेश्चन लिखा हुआ है, in terms of area the biggest state of India is. सही क्वेश्चन आपके जो है वो वी एल डब्ल्यू एग्जामिनेशन में भी आया था, तो इसी टॉपिक में से ये क्वेश्चन होते हैं। सिंपल चीज़ें होती हैं, बट इसे इग्नोर नहीं कीजिए, एक नंबर भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन को हम स्टार्ट करेंगे, उससे पहले मैं आपको थोड़ा सा पॉलिटिकल डिवीजन ऑफ इंडिया को जो है इसकी जो पॉलिटिकल फीचर्स हैं मैं वो रिवाइज करा देता हूँ आपको एक दो स्लाइड्स में, और फिर हम अब एमसीक्यूज को कंटिन्यू करेंगे। देखिए, पॉलिटिकल फीचर ऑफ इंडिया को अगर हम देखेंगे तो इंडिया जो है वो डिवाइड किया गया है नॉर्थ इंडिया में, साउथ इंडिया में, ईस्ट इंडिया में, वेस्ट इंडिया में, सेंट्रल इंडिया में और नॉर्थ ईस्ट इंडिया में। इंडिया जो है ये आपके ईस्टर्न हेमिस्फीयर में भी पड़ता है, जैसे कि पूरा एशिया इसमें पड़ता है, और जो है ये नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में भी पड़ता है। तो हम इसे जो है इंडिया को जो साउथ एशियन जो है वो रीजन का हिस्सा मानते हैं। आज की डेट में अगर हम देखेंगे इंडिया की जो है 28 स्टेट्स है और 8 यूनियन टेरिटरीज है। आप जानते हैं जम्मू कश्मीर को जो है दो अलग अलग यूनियन टेरिटरीज में डिवाइड कर दिया गया है। उसी तरीके से दादरा नगर हवेली जो है दमन दीव को जो है एक ही जो है यूनियन टेरिटरी में जो है वो मर्ज कर दिया गया है। और इस हिसाब से जो है 28 स्टेट्स हो जाती है और 8 यूनियन टेरिटरीज हो जाती है इंडिया में। एरिया के हिसाब से अगर हम बात करेंगे इंडिया जो है सेवन्थ जो है वो इन द वर्ल्ड है। और यहाँ पर पॉपुलेशन की अगर बात करते हैं 17.70% जो है वर्ल्ड पॉपुलेशन जो है वो एग्जिस्ट करती है इंडिया में। ऑफिशियल डाटा के हिसाब से तो अभी तो चाइना ही जो है वो नंबर वन पॉपुलेशन पे है, बट माना ये जा रहा है कि इंडिया ने जो है पॉपुलेशन के हिसाब से जो है चाइना से इंडिया आगे निकल चुका है। ठीक है, उस पॉइंट को भी हम यहाँ पर डिस्कस नहीं करेंगे। यहाँ पर हम बात करते हैं कि जो लैंड फ्रंटियर जो हमारी कंट्री का है वो कितना है, 15,200 किलोमीटर है। और कोस्ट लाइन की अगर हम बात करेंगे, अगर हम अपने आइलैंड्स को जो है कंसिडर करेंगे तो हमारी कोस्ट लाइन जो है 7,516 जो है किलोमीटर है, इसके सारे डायमेंशंस को नाप कर। तो आप जानते हैं कि दो हमारे पास जो है वो आइलैंड्स यहाँ पर पड़ते हैं, एक हमारे अरेबियन सी में आइलैंड पड़ता है और दूसरा हमारा जो है बे ऑफ बंगाल में जो है आइलैंड पड़ता है। अच्छा, यहाँ पर जो है bounded by three major water bodies, India जो है जो है तीन तरफ से जो है वो जो है वो वाटर बॉडी से जो है वो घिरा हुआ है। अरेबियन सी जो है हमारे जो है वो वेस्ट में अरेबियन सी है, हमारे जो है ईस्ट में जो है बे ऑफ बंगाल है, ठीक है, और साउथ में अगर हम देखेंगे यहाँ पर तो इंडियन ओशन है।
कैपिटल इंडिया की अगर बात करते हैं तो दिल्ली जो है वो कैपिटल है, कैपिटल सिटी है। राजस्थान जो है वो सबसे बड़ी जो है वो लार्जेस्ट जो है वो स्टेट है अगर एरिया की टर्म्स में देखा जाए, और गोवा जो है वो एरिया के हिसाब से सबसे छोटी स्टेट है। रिसेंट डेवलपमेंट अभी यही हुई है कि जम्मू एंड कश्मीर को जो है दो अलग अलग यूनियन टेरिटरीज में, एक लद्दाख और जम्मू कश्मीर में जो है जो है वो रीऑर्गेनाइज कर दिया गया है। तो ये आपका रीऑर्गेनाइजेशन है जो कि हम सेपरेट टॉपिक पढ़ेंगे। फिर तेलंगाना जो है इसे भी जो है सेपरेट कर दिया गया है आंध्र प्रदेश से और इंडिपेंडेंट स्टेट बना दिया गया है। ये कुछ साल पहले की बात है। फर्दर मोर अगर हम बात करेंगे इसमें हमारा दादरा एंड नगर हवेली जो है उसको जो है मर्ज कर दिया गया है। अमलगमेशन की बात अगर करते हैं किसके साथ किया गया है, दमन एंड दीव के साथ किया है और एक सिंगल यूनियन टेरिटरी बना दिया गया है। तो इंडिया में जो है एक सेंट्रल गवर्नमेंट होती है और उसके अलावा जो है जो है जो स्टेट्स होती हैं उनकी अपनी जो है एक इलेक्टेड गवर्नमेंट होती है, जिसका जो हेड होता है वो कौन होता है, सीएम होता है, चीफ मिनिस्टर होता है। यूनियन टेरिटरीज जो होती है उनमें लेफ्टिनेंट गवर्नर जो है वो प्रेसिडेंट अपॉइंट करता है। और कुछ ऐसी यूनियन टेरिटरीज है जैसे कि दिल्ली है, जम्मू कश्मीर है, पौंडीचेरी है, जहाँ पर अपना लेजिस्लेटिव असेंबली होगा और गवर्नमेंट होगी, जो कि सेंट्रल गवर्नमेंट जो है बाकी यूटीज़ में होगी। और यहाँ पर जो है कुछ ऐसी यूनियन टेरिटरी है जहाँ पर जो है वो क्या होगी, अपनी जो है गवर्नमेंट होगी। तो इंडिया जो है एक सॉवरन कंट्री है और इंडिया की अगर हम सॉवरेनिटी की अगर बात करते हैं तो अप टू ट्वेल्व नॉटिकल माइल्स जो है आपका जो समंदर जो है वहाँ तक जो है वो जो भी बाउंड्री पड़ती है वो आपका जो है वो एरिया होगा। मतलब जो हमारी कोस्टल स्टेट्स हैं उनकी जो टेरिटरी है वो ट्वेल्व नॉटिकल माइल्स तक जो है वो एक्सटेंड करेगी। अब उस ट्वेल्व नॉटिकल माइल्स में जो है आपकी टेरिटोरियल सी भी रहेगा, आपका एयर स्पेस भी रहेगा, एंड सी बेड जो होगा और एंड और जो सब सॉइल जो होगी उसके नीचे वो भी जो है वो आपकी रहेगी। चलिए अब क्वेश्चन जो है डिस्कस कर लेते हैं। थोड़ा सा हमने रिवाइज तो करने की ट्राई की यहाँ पर। In terms area the biggest state of India is, area के हिसाब से जो है बिगेस्ट स्टेट ऑफ इंडिया जो है वो कौन सी है, तो इसमें कौन सी होगी, वो राजस्थान होगी। एक मिस्टेक मेरे से हो गई कि इसको मैंने एनिमेट करना था तो यहाँ पर आंसर जो है वो साथ में आ गए हर में, ठीक है। तो चलिए फिर भी आप आंसर नहीं देखेंगे आप, ठीक है। तो यहाँ पर ऐसे डिस्कस कर लेते हैं। तो पीपीटी में बाकी भी मैं जो है वो डालना भूल गया, थोड़ा जल्दी में था। चलिए देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर टू है, amongst all the state of India what is the rank of Uttar Pradesh in the area wise. तो उत्तर प्रदेश का एरिया वाइज जो है वो रैंक क्या होगा। देखिए पहले तो राजस्थान है, फिर आपका जो है मध्य प्रदेश आता है, महाराष्ट्र आता है और फिर आपका जो है उत्तर प्रदेश आता है। तो चौथा रैंक होगा एरिया के हिसाब से उत्तर प्रदेश का।
क्वेश्चन नंबर थ्री है, which state in the country has the largest number of district. तो किस स्टेट में जो है लार्जेस्ट नंबर ऑफ डिस्ट्रिक्ट है। अब डिस्ट्रिक्ट जो है किस बिना पे जो है स्टेट में बनती है, पॉपुलेशन के हिसाब से देते बनती है। जैसे कि आप जम्मू कश्मीर की ही बात करेंगे, आप देखिए जैसे कि हमारी छोटी सी डिस्ट्रिक्ट है पुलवामा डिस्ट्रिक्ट, लेकिन उसकी पॉपुलेशन जो है काफ़ी ज़्यादा है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए किश्तवाड़ जो है इतनी बड़ी डिस्ट्रिक्ट है, उसकी पॉपुलेशन कम है, और पुलवामा जो है ऑलमोस्ट वहाँ पर जो है पॉपुलेशन उससे डबल है। लेकिन अगर एरिया का हिसाब देखेंगे तो किश्तवाड़ का एरिया बहुत ज़्यादा है पुलवामा से। तो यहाँ पर देखिए लार्जेस्ट नंबर ऑफ डिस्ट्रिक्ट जो है कहाँ पर है, उत्तर प्रदेश में। आप जानते हो उत्तर प्रदेश की पॉपुलेशन ही बहुत ज़्यादा है, तो यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट्स भी जो है वो बनानी पड़ गई। अब which state of India touches the maximum state boundaries, तो उत्तर प्रदेश ही वो स्टेट है जो कि मैक्सिमम बाउंड्रीज जो है वो टच करती है। तो आप ये बताइए कि कौन कौन सी जो है इसमें बाउंड्रीज टच करेगी। एक तो ये इंटरनेशनल बाउंड्री भी जो है वो टच करती है, इसके अलावा जो है बहुत सी स्टेट से जो है ये बाउंड्री टच कर रही है। आप जानते हो ऊपर नेपाल है, ठीक है, फिर यहाँ पर जो है आपके जो है दिल्ली भी होगा, नीचे जो है यहाँ से डिफरेंट डिफरेंट स्टेट्स है, ठीक है। तो ये उत्तर प्रदेश मैक्सिमम जो है बाउंड्री शेयर कर रही है। अब वो बताइए having the shortest coast line, वो कौन सी स्टेट है जिसकी सबसे छोटी कोस्ट लाइन है, तो वो गोवा होगी। आप जानते हैं, आपने पढ़ा है वेस्टर्न कोस्ट ईस्टर्न कोस्ट, यहाँ पर छोटी सी एक गोवा स्टेट है जिसकी जो है कोस्ट लाइन जो है बहुत ही छोटी है। अच्छा, एक बात बताइए कि गोवा की कोस्ट लाइन को जो है क्या नाम दिया गया है। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, which among the following state does not share the international boundary, तो वो कौन सी स्टेट है जो इंटरनेशनल बाउंड्री शेयर नहीं करती है। बिहार करती है, बिल्कुल करती है, उत्तराखंड करती है, ये भी करती है, मेघालय भी करती है, लेकिन हमारा जो छत्तीसगढ़ है ये शेयर नहीं करता। क्वेश्चन नंबर सेवन है, which of the following state of India has the longest coast line, तो वो कौन सी स्टेट है जिसकी सबसे बड़ी कोस्ट लाइन है। शॉर्टेस्ट कोस्ट लाइन तो गोवा की है, लेकिन सबसे बड़ी कोस्ट लाइन जो है वो गुजरात की है, तो याद भी रखेंगे आप इसे। क्वेश्चन नंबर एट है, which state is not a part of the seven sister of the north eastern states. आप जानते हैं नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट जो है सात स्टेटों से मिलकर बनी है। क्या मेघालय उसका पार्ट है? बिल्कुल पार्ट है। वेस्ट बंगाल उसका पार्ट नहीं है, और अरुणाचल प्रदेश पार्ट है, और त्रिपुरा भी जो है वो पार्ट है। तो बेसिकली जो आपका बांग्लादेश है, बांग्लादेश से जो इस साइड की स्टेट्स है वो सात स्टेटें हैं, ठीक है। तो वो जो है वो सेवन स्टेट्स है, जिसे सेवन सिस्टर्स भी कहा जाता है। The three largest state of India in order of area are, तो कौन कौन सी लार्जेस्ट स्टेट है? एक तो राजस्थान नंबर वन पे होगी, फिर मध्य प्रदेश होगी, फिर महाराष्ट्र होगी, फिर आपका जो होगा यूपी होगा। क्वेश्चन नंबर टेन है, which of the following state is known as the Kohinoor of India, तो वो कौन सी स्टेट है जिसे कहा जाता है Kohinoor of India? Kohinoor of India जो है वो किसे कहा जाता है? आंध्र प्रदेश को जो है कहा जाता है। फ्रेंड्स, हमारी वेबसाइट जो है W W W dot home academy डॉट इन पे जाके विजिट करेंगे आप, यहाँ पर नोट्स पढ़ सकते हैं, स्टडी मटेरियल मिलेगा आपको, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस की जो है प्रैक्टिस कर सकते हैं और जो है आपके जॉब नोटिफिकेशन जो भी निकलते हैं जम्मू कश्मीर के वो भी इस पर अपलोड होते हैं, तो वहाँ से जाके जो है आप पढ़ सकते हैं, ठीक है। और बाकी जो है आप टेलीग्राम पे ज्वाइन कीजिए, टेलीग्राम पे भी हम एमसीक्यू स्टार्ट किए हुए हैं, तो डेली बेसिस पे जो है वहाँ पर क्विजेस करेंगे, तो आप जो जाके ज्वाइन कीजिए। आपका जो सोशोलॉजी का कंपोनेंट है उसके क्विजेज जो है वहाँ पर जल्द आने वाले हैं। क्वेश्चन नंबर 11 है, which of the following district of India is the largest in terms of the geographical area. अब देखिए डिस्ट्रिक्ट की बात की गई है कि वो सबसे बड़ी डिस्ट्रिक्ट जो है ज्योग्राफिकल एरिया की के हिसाब से कौन सी है। अब सबसे बड़ी स्टेट कौन सी थी, हमने पढ़ा था राजस्थान, ठीक है। और जो सबसे बड़ी डिस्ट्रिक्ट है अब उसके बारे में पूछा है तो वो कच्छ है, ठीक है। कच्छ डिस्ट्रिक्ट जो है वो बड़ी डिस्ट्रिक्ट है। क्वेश्चन नंबर 12 है, the territory of which of the following lies both on the Arabian and Bay of Bengal. तो ये हमारे पास इंडिया है, तो यहाँ पर अरब, जो हमारा अरेबियन सी और इस साइड जो है बे ऑफ बंगाल है, तो वो कौन सी ऐसी जो है वो स्टेट है या यूटी है जिसकी टेरिटरी इस साइड भी पड़ती है, इस साइड भी पड़ती है। तो हमारे पास ये पौडीचेरी है। तो पौडीचेरी आप जानते हैं कि दोनों साइड पड़ता है, ईस्ट कोस्ट पे भी और वेस्ट कोस्ट पे भी पड़ता है। और ये कितनी स्टेट्स में जो है वो फैला हुआ है, बेसिकली तीन स्टेट्स में। और अगला क्वेश्चन मैंने वही लिया है, the territory जो है वो पौडीचेरी की जो है वो लाई करती है divided into the states of, किस स्टेट में, एक तो तमिलनाडु में है, केरल में है और आंध्र प्रदेश में है। क्वेश्चन नंबर 13 है, what is the number of union territories in India. तो इंडिया में कितनी यूनियन टेरिटरीज है, 8 यूनियन टेरिटरीज है और स्टेट्स भी कितनी है, 28। Which is the smallest union territory of India. तो बताइए सबसे छोटी जो है यूनियन टेरिटरी इंडिया की कौन सी है, सबसे छोटी जो है वो कौन सी है, लक्षद्वीप जो है वो यूनियन टेरिटरी सबसे छोटी है। क्वेश्चन नंबर 15 है, लक्षद्वीप आइलैंड जो है वो कहाँ पर सिचुएटेड है। तो लक्षद्वीप जो हमारे इंडिया में यहाँ पर कहीं सिचुएटेड है, ठीक है। तो ये लक्षद्वीप यहाँ पर होगा। इस साइड जो है आपके अंडमान एंड निकोबार आइलैंड्स है, ठीक है। तो यहाँ पर जो है लक्षद्वीप है और यहाँ पर जो है वो अरेबियन सी होगा, तो कहाँ पर होगा, अरेबियन सी में होगा। क्वेश्चन नंबर 17 है, which state is known as silicon state of India. तो सिलिकॉन स्टेट ऑफ इंडिया किसे कहा जाता है? देखिए सिलिकॉन वैली ऑफ इंडिया तो बेंगलोर को कहा जाता है और यहाँ पर स्टेट के बारे में पूछा होगा तो कर्नाटका होगा, क्योंकि बेंगलोर कर्नाटका में है। क्वेश्चन नंबर 18 है, union territory having highest literacy is. तो वो कौन सी यूनियन टेरिटरी है जिसकी लिटरेसी जो है वो सबसे ज़्यादा है, तो वो कौन सी है, लक्षद्वीप। अब देखिए ऐसे क्वेश्चन जो आपके डेमोग्राफी सेंसस में जो है, क्योंकि सेंसस के ही डेटा के मुताबिक जो है क्वेश्चन होंगे ये, और ये हम आपके अगली वीडियो जो आपका सेंसस और डेमोग्राफी इन इंडिया जो है उसके मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन में जो है वो इंक्लूड करेंगे। तो फिलहाल याद रखेंगे union territory having highest literacy वो कौन सी है, लक्षद्वीप है।
Highest Himalayan peak in India is, तो बताइए हाईएस्ट हिमालयन पीक जो है वो इंडिया की कौन सी है? कंचनजंगा है, केटू है, नंदा देवी है, नंगा पर्वत। तो कौन सी होगी? कंचनजंगा होगी, ठीक है। अब केटू जो है वो इंडिया की जो है वो ज्योग्राफिकल बाउंड्री में तो प्रेजेंट नहीं है आज की प्रेजेंट डेट में। अब देखिए फिर भी कंचनजंगा के बारे में आप देख लीजिए, इसकी जो हाइट है वो कितनी है, 8586 मीटर है। और अगर हम पूरी दुनिया में देखेंगे तो थर्ड रैंक इसका आता है। हाईएस्ट माउंटेन जो है कंचनजंगा जो किस स्टेट में पड़ती है आप बता सकते हैं, ये सिक्किम में पड़ती है, इंडिया और नेपाल बॉर्डर पे। एक और आपके लिए क्वेश्चन जो था वो बैरन आइलैंड का कल मैंने आपको पढ़ाया हुआ था फिजी फिजियोग्राफी में। देखिए बैरन आइलैंड जो है ये इंडिया के जो है वो अंडमान सी में पड़ता है, पोर्ट ब्लेयर में। तो ये एक्टिव वॉल्केनो जो है इंडिया का इकलौता एक्टिव वॉल्केनो है, इसे भी जो है वो याद रखेंगे। तो फिलहाल इस वीडियो में जो है वो इतना ही, आगे चलेंगे अब हम नेक्स्ट वीडियो में जो है आपके जो है अगले क्वेश्चन जो है वो कंप्लीट करेंगे। आपके टॉपिक वाइज जो एमसीक्यूज चल रहे हैं, आपकी मैथमेटिक्स की क्लासेस भी जो है रेगुलरली आ रही है, आप अपलोड कर रहे हैं तो आप जाके देखिए, एक ही सिंगल वीडियो में जो आपके टॉपिक को कंप्लीट किया जाएगा। Thanks for watching, wish you good luck.